तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो केन्या कबड्डी लीग है, इसका भाई जो आज के दिन का पहला मैच और टूर्नामेंट का 21वां मैच जो कि खेला जाएगा NYS KC versus Kasarani Lions KC के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा और वीडियो को वीडियो का कोई भी पार्ट आपको है ना स्किप नहीं करना है। दूसरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात भाई, इस वीडियो में है ना आपको दोनों ही टीम्स के एक एक प्लेयर के बारे में बताऊंगा कि कौन सा प्लेयर आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट रहेगा। दूसरी बात, पॉइंट्स टेबल की बात करेंगे कि कौन सी टीम किस पोजीशन पर है। तीसरी बात, इस मैच की जो स्मॉल लीग की टीम है वो भी आपको बना के दिखाने वाला हूं। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पर जो 30 लाख रुपए की जीएल लगी हुई है ना, इसके लिए भाई आपको 6 जीएल कॉम्बिनेशन मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे आफ्टर लाइनअप्स आफ्टर स्टार्टिंग 7। तो इसीलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम चैनल जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। मैच खेला जाएगा दोपहर को दो बजकर तीस मिनट पर। और अब इस मैच के बारे में भाई बात करना स्टार्ट करते हैं, तो वीडियो को लाइक भी आप कर दीजिएगा अभी की अभी। क्यों? क्योंकि भाई आपका एक एक लाइक काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए और ज़्यादा मेहनत करके अच्छी अच्छी वीडियोज बनाने के लिए, ठीक है। अब चलिए भाई बात करते हैं यहाँ पर दोनों टीम्स के बारे में, लेकिन उससे पहले एक बार देख लेते हैं कि क्या कुछ भाई पॉइंट्स टेबल में दोनों टीम्स कर रही हैं। यहाँ पर अगर बात करें तो जो कसरानी लॉयंस की टीम आप देख सकते हो, दो मैच इन्होंने खेले, दो के दो ये जीत के आ रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो स्कोर डिफरेंस आप देख सकते हो 15 का है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो जो NYS की टीम है, इन्होंने 4 मैच खेले भाई और 4 मैच में से सिर्फ एक सिंगल मैच विन किया है, वो भी पहला ही मैच विन किया था। उसके बाद भाई 3 मैच हार के आए, हालांकि तीनों मैच काफ़ी क्लोज मार्जिन में आ रहे हैं, लेकिन फिर भी भाई हार तो हार होती है। और यहाँ पर भाई इन्होंने सिर्फ 4 मैच में से एक ही मैच विन कर रखा है, तो यहाँ पर भाई इनकी टीम की स्थिति थोड़ी सी वीक नजर आती है as compare to Kasarani Lions. तो कसरानी लॉयंस के फेवर में आपको टीम बनानी चाहिए। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर कि आपके लिए कौन सी टीम के प्लेयर, कौन से कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे, उनकी बात कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले भाई यहाँ पर आपको मैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया, फिर से बता रहा हूँ भाई, 30 लाख रुपए की जीएल लगी हुई है और इस जीएल की फाइनल टीम आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिएगा। कल भी आपके भाई ने शानदार विनिंग करवाई थी, कोई हमारे आसपास भी नहीं था इस मैच में। जो बाकी और बड़े बड़े फैंटेसी एक्सपर्ट है ना, वो भाई 606 पॉइंट आए थे उनकी टीम के और वो अल्ट्रा मेगा क्लीन स्वीप बोल रहे थे और हमारे 665 थे। तो अब आप सोच सकते हो हमने क्या किया होगा जब उन्होंने अल्ट्रा मेगा क्लीन स्वीप कर लिया और तो आप देखो छह सौ पैंसठ पॉइंट हमारी टीम का क्या रिजल्ट रहा हो। तो इसीलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो स्मॉल लीग की भी फाइनल टीम है प्लस जीएल की टीम, वो सारी चीज़ें जो फाइनल होती होके आती है ना आफ्टर लाइनअप्स, वो आपको टेलीग्राम पर ही मिलेंगी। तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है, वीडियो के फर्स्ट कमेंट में भी है। अगर बाई चांस लिंक वर्क ना करे तो डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हो at the rate K P M team, at the rate जरूर लगाना और उसके बाद भाई केपीएम टीम आपको लिखना है। और जो टॉप पर चैनल दिखेगा ना, यही हमारा एकमात्र चैनल है। इसके अलावा ये जो चैनल है ये बिल्कुल फेक चैनल है, तीनों के तीनों हमारे नहीं है, इनके ऊपर आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है। तो इसीलिए बोल रहा हूँ भाई डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट में जो लिंक है वहीं से ज्वाइन करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब चलिए भाई बात करते हैं मैच के बारे में। मैच के बारे में भाई एक एक प्लेयर के बारे में आपको यहाँ से बता देता हूँ। तो चलिए भाई देखते हैं कौन सी टीम की क्या क्या स्टार्टिंग सेवन रह सकते हैं। NYS से स्टार्ट करेंगे, ए ओगवांग की बात करेंगे। तीन मैच यहाँ पर आप देख सकते हो, तीन मैच बहुत ही शानदार खेले बंदे ने। यहाँ पर पांच टैकल किए, इससे पहले वाले मैच की बात करेंगे तो यहाँ पर छह टैकल किए, इससे पहले वाले मैच की बात करें तो यहाँ पर भी पांच ही टैकल किए, यानी कि बेहतरीन डिफेंडर। आप चाहो तो अपनी टीम में ट्राई जरूर कीजिएगा। इवन सीवीसी भी आप रख सकते हो अगर रखना चाहो तो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा सीवीसी के लिए। जी कागुन्ने की बात करें तो जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर अगर बात करें तो आप अपनी टीम में इन्हें ज़रूर से रख सकते हो, but as a differential pick या फिर जीएल मिनी जीएल में ही काम आएंगे, स्मॉल लीग में इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। ई सिमुयो की बात करें तो लास्ट मैच में तीन टैकल करके आ रहा है, उससे पहले वाले मैच की बात करें तो यहाँ पर भाई पाँच टच पॉइंट निकाल के आ रहा है, उससे पहले वाले मैच में एक टैकल किया था, उससे पहले वाले मैच में दो टैकल, यानी कि परफॉर्मेंस थोड़ी थोड़ी हर मैच में दे रहे हैं, लेकिन जो इम्पैक्टफुल परफॉर्मेंस होती है ना बड़े लेवल की, वो भाई अभी तक नहीं आई है। तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। अब अगर बात करें ओ कॉफी, ओ कॉफी लास्ट मैच में फिर से चला है, उससे पहले बीच में दो मैच फ्लॉप रहा था, पहले मैच में गजब परफॉर्मेंस आई थी, ठीक है। यहाँ पर अगर देखोगे तो भाई यहाँ पर आठ सॉरी छः टच पॉइंट और यहाँ पर भाई तीन टैकल भी किया और तीन टैकल में से दो सुपर टैकल थे। अब यहाँ पर अगर बात करें तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट जरूर रहेगा। इवन भाई आप इसे वीसी भी अपनी टीम में रख सकते हो एज ए डिफरेंशियल प्लेयर मानकर। अदरवाइज भाई देखिए जीएल मिनी जीएल में तो आप इन्हें सीवीसी रखिए रखिएगा, स्मॉल लीग में भी आप इन्हें वीसी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर अगर बात करें भाई जॉन इरुंगू की, तो जॉन इरुंगू ने लास्ट मैच में दो टैकल किए, दो टच पॉइंट, तीन बोनस पॉइंट निकाले, बेहतरीन परफॉर्मेंस दिए। उससे इस मैच के अलावा ज़्यादा कुछ यहाँ पर इन्होंने पीछे नहीं किया हुआ। पहले मैच की बात करें तो यहाँ पर भाई तीन टच पॉइंट और एक यहाँ पर टैकल इन्होंने किया हुआ था। अब अगर बात करें जो इनके रेडिंग डिपार्टमेंट है यहाँ पर, तो आई मुगामू की बात करें तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। पहले मैच में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस की थी, आप देख सकते हो बारह टच पॉइंट एक बोनस पॉइंट इन्होंने निकाला। अगले मैच में भाई एक टैकल दो टच पॉइंट, उससे अगले मैच में भी अच्छी परफॉर्मेंस थी, सात टच पॉइंट एक टैकल। इससे लास्ट वाले मैच में भाई तीन टच पॉइंट, दो बोनस पॉइंट और एक टैकल इन्होंने किया हुआ है, ठीक है। तो आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो, स्मॉल लीग में आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बन जाएंगे। वही अगर बात करें बी नायाकुंडी की, तो बी नायाकुंडी को जीएल मिनी जीएल में जरूर से ट्राई करेंगे। इवन स्मॉल लीग में भी आप रख सकते हो, क्यों? क्योंकि भाई बड़ा डिफरेंशियल प्लेयर है और आपके लिए भाई ऑलराउंडर खेल भी दिखा सकता है ये। यहाँ पर आप देखिए पहले मैच में भाई इन्होंने सुपर टेन कंप्लीट किया। दूसरे मैच की बात करें तो देखो जैसे मैंने आपको बोला ऑलराउंडर खेल दिखा सकता है। यहाँ पर चार टच पॉइंट, इसके अलावा एक बोनस और यहाँ से दो टैकल इन्होंने किए, तो बेहतरीन प्लेयर है, जरूर से आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। एम मनेटू की बात करें तो एम मनेटू को भी आप अपनी टीम में रख सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो तीन टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट, एक टैकल किया है। उससे पहले वाले मैच की बात करें तो यहाँ पर भाई सिर्फ एक टच पॉइंट निकाला था। इसके अलावा लास्ट मैच में कंप्लीटली फ्लॉप रहा है। अब अगर बात करें भाई सामने वाली टीम की, तो सामने वाली टीम की भी एक बार बात कर लेते हैं। यहाँ पर कसरानी की बात करेंगे, कसरानी लॉयंस की, तो इनकी तरफ से भाई रेडिंग सेक्शन में आपको दिखेगा जेड ओडियम, वो जो भाई पहले मैच में कुछ नहीं कर पाया था, लेकिन दूसरे मैच में आप देखिए आठ टच पॉइंट, पांच बोनस पॉइंट, एक टैकल, बेहतरीन परफॉर्मेंस, ठीक है। सुपर टेन अपना कंप्लीट किया और परफॉर्मेंस काफी गजब लेवल की। यहाँ पर सात टच पॉइंट, सात बोनस पॉइंट, टोटल चौदह रेड पॉइंट और यहाँ पर भी अपना सुपर टेन कंप्लीट किया। इसके अलावा दो टैकल, दोनों मैच में भाई गजब परफॉर्मेंस दिया है, आपके लिए मस्ट पिक रहेगा। इवन भाई अगर आप चाहो तो एज ए डिफरेंशियल प्लेयर के तौर पर वीसी भी अपनी टीम में रख सकते हो। वही अगर बात करें भाई यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में आर बोनिफेस आपको दिखेंगे जो लगातार अच्छा कर रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखो तो भाई दो टैकल इन्होंने यहाँ से किए। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे लास्ट मैच में तो यहाँ पर आप देख सकते हो पांच इन्होंने टैकल किए, तो बहुत ही शानदार प्लेयर, ट्राई कर सकते हो। ई मुचुरू की बात करें तो ई मुचुरू को भी आप जीएल मिनी जीएल में ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में। इसके अलावा यहाँ पर और तो वाल्टर की बात करें तो वाल्टर को भी आप जीएल मिनी जीएल में ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग की बात करें तो एच सिमू भाई लास्ट मैच खेला नहीं, एक मैच खेला था और क्या गजब खेला था भाई, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस, आठ टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट और पांच इन्होंने टैकल किए थे। यानी कि भाई यहाँ पर ऑलमोस्ट सुपर टेन और भाई अपना आई फाइव कंप्लीट किया था। बहुत ही शानदार प्लेयर, जरूर से ट्राई कीजिएगा। एम अमोलो की बात करें तो भाई पहले मैच में आप देखिए यहाँ पर दो टैकल किए। इसके अलावा दूसरे मैच की बात करें तो यहाँ पर दो टच पॉइंट, एक टैकल किया, तो बहुत ही शानदार प्लेयर है, जरूर से ट्राई कर सकते हो। डी ओचेंग की बात करें तो डी ओचेंग भी आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। यहाँ पर आप देखिए पांच टच पॉइंट, एक टैकल इन्होंने किया हुआ है लास्ट मैच में। इसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें तो एम लुम्बा का एम लुम्बा लुचेंडो की बात करें तो इन्हें भी इन्हें भी आप अपनी टीम में रख सकते हो। तीन इन्होंने टच पॉइंट निकाले, एक बोनस और इसके अलावा दो टैकल किए थे। अब चलिए भाई मैं आपको टीम बना के दिखाता हूँ स्मॉल लीग की। अगेन आपको बता दूं जो भी मेरी फाइनल टीम रहेगी ना वो आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। साथ ही साथ ग्रैंड लीग जो तीस लाख की लगी हुई है इसके लिए छह जीएल की टीम भी आपको टेलीग्राम पर मिलेंगी। तो देखिए अगर एच सिमू खेलेगा तो मस्ट टॉपिक रहेगा। अभी के लिए मैं मान के चल रहा हूँ कि खेलेगा और इसे मैं अपनी टीम में भी रख रहा हूँ। एम अमोलो को अपनी टीम में रखेंगे। ए ओगवांग हमारे लिए मस्ट टॉपिक रहेगा। नीचे अगर आप चलोगे तो जी कागुन्या को आप अपनी टीम में रख सकते हो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इन्हें हंड्रेड परसेंट रखो ही रखो। इसके अलावा ई सिमुयू को आप रख सकते हो, लास्ट मैच में गजब परफॉर्मेंस दी थी और हमारे लिए डिफरेंशियल पिक थे और इन्होंने ही हमें विनिंग करवाई थी। यहाँ से अगर बात करें तो ओ कॉफ़ी को आप अपनी टीम में रख सकते हो। नीचे अगर बात करें तो आर बोनीफेस को आप अपनी टीम में रखिएगा और यहाँ से भाई जेड ओडियम्बो को आप अपनी टीम में रख लीजिएगा, ठीक है। अगर आप चाहो तो आप यहाँ पर एक जो छोटा सा चेंज वो कर सकते हो, ई सिमुयू की जगह पर आई मुगाम्बी को ट्राई कर सकते हो। तो इस प्रकार की टीम आपको दिखेगी। अब अगर बात करें सी बी सी की, तो जो कैप्टनसी है वो यहाँ से भाई अभी के लिए मैं देने वाला हूँ, कहाँ गया भाई, जेड ओडियम्बो को। वीसी की अगर बात करें तो ओ कॉफ़ी को अभी के लिए दे रहा हूँ, अदरवाइज आप अगर चाहो तो आर बोने बोनीफेस को भी आप अपनी टीम में एज ए वीसी दे सकते हो, बट अभी के लिए मैं ओ कॉफ़ी को अपनी टीम में एज ए वीसी लेके जा रहा हूँ। फाइनल टीम हमारी जो भी रहेगी ना वो टेलीग्राम पर डिस्कस कर लेंगे। अभी के लिए आप इसी टीम को फाइनल मानकर कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।